हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। कहानी संग्रह की कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम सुनेंगे अगली कड़ी को। अभी तक हम पार्ट फोर तक कवर कर चुके हैं और अगर आप उनको सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट है कहानी संग्रह, उस पर जाकर आप बाकी के पार्ट्स को सुन सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस पार्ट को। सभा हुई, अब इसे सभा कहें या क्या कहें, चालीस माता पिता बुलवाए गए थे, उनमें से सात पिता आए थे। मेरी निराशा का पार नहीं था। मैंने तो भाषण के लिए अच्छी खासी तैयारी की थी। मुझे लगा कि अपना काम प्रयत्न करना है, चलो भाषण देने का भी एक प्रयोग सही। बड़ी गंभीरता से मैंने एक घंटे तक मननीय भाषण दिया। सात जनों में से एक के घर से बुलावा आ गया तो वे गए। बाकी के बहुत उकताए हुए सुन रहे थे, पर मेरे भाषण के बिंदु अत्यंत महत्वपूर्ण थे जो उन्हें समझाए जाने ज़रूरी थे। मैंने सच्ची शिक्षा और निरर्थक शिक्षा के तात्विक अंतर का बड़ी बारीकी से विवेचन किया था। मैंने उनको आध्यात्मिक उन्नति और स्वच्छता के साथ का संबंध समझाया। मैंने उन्हें खेल और चारित्रिक गठन के बीच अंतर संबंध जोड़कर बताया। मैंने भीतर से प्रकट होने वाले सच्चे नियमन की महिमा और उसकी मूलवत्ता समझाई। मैंने उनके सामने वर्तमान शिक्षा और अनुशासन को आड़े हाथों लिया। पर यह था मटके में कंकर बजाने के समान। बेचारे दो चार दो चार जने शर्म के मारे आए थे और वे भी उठने उठने को थे और मेरा भाषण पूरा होते ही फ़ौरन घर की ओर चल दिए। सभा में हम शिक्षक और बड़े साहब रह गए। बड़े साहब जरा हंसकर बोले, लक्ष्मी राम जी, यह तो भैंस के आगे भागवत सुनाने जैसा हुआ। तुम्हारे इस दर्शन का भला कौन समझे? पीछे से कोई अध्यापक धीमे से बोला, मूर्ख। मुझे अच्छा तो नहीं लगा, पर मैं गम खा गया और मुझे विश्वास हो गया कि मैं अभी मूर्ख तो हुई ही, क्योंकि मुझे अभी इतनी भी समझ नहीं है कि साधारण लोगों के सामने कैसा भाषण दिया जाना चाहिए। शिक्षक हँसते हँसते घर गए। दस बारह दिन बीते होंगे कि मैंने पुस्तकालय विचार वाले विचार को हाथों में लिया। कहानियाँ बहुत कही जा चुकी थी, लड़के चौथी कक्षा के थे। अब उनके हाथ में पुस्तकालय की किताबें आनी ज़रूरी थी। बच्चों से कह दिया, गुजराती और इतिहास की पुस्तकों के पैसे लेते आना, पुस्तकें यहीं से मिल जाएँगी। दूसरे दिन एक बालक गुजराती और इतिहास की पुस्तकें ले आया और बोला, मेरे पिता ने जिस दिन मैं चौथी में चढ़ा था, उसी दिन खरीद दी थी। दूसरा बोला, मेरे बड़े भाई की किताब है, वही लाया हूँ। तीसरा बोला, मेरी किताब तो मुंबई से मेरी बुआ जी भेजने वाली है, यहाँ से नहीं लेनी है।
एक बोला, मेरे पिता पैसे देने से मना करते हैं, वे कहते हैं कि किताब वे दिला देंगे। मुझे लगा, मारा भाई पुस्तकालय का बनना कल्पना में बहुत आसान था, पर हकीकत में वाकई मुश्किल है। थोड़े से लड़के पैसे लाए थे, उनके पैसे रख लिए, रसीद देकर लड़कों से कहा, ठीक है। दूसरे दिन लड़के बोले, हमारी गुजराती की पुस्तक, हमारी इतिहास की पोथी। मैं बोला, तुम लोगों के पैसे इकट्ठे करके मैं एक कहानी की नई पुस्तकें लाया हूँ। तुम कहते थे ना कि तुमको कहानी की पुस्तकें पढ़ना अच्छा लगता है, इसी से। लड़के खुश हो गए, वे खूबसूरत रंगीन पुट्ठों और चित्रों वाली किताबें देखकर उन पर टूट पड़े। मैंने कहा, अपने पास अभी तो पंद्रह पुस्तकें ही हैं, इनको पंद्रह बालक पढ़ सकते हैं, बाकी के बीस लड़के मेरे पास आ जाएँ। मैं पढ़ रहा हूँ, तुम सुनो। एकदम गड़बड़ न मच जाए, इसलिए मैंने लगे हाथ कहा, एक से पंद्रह तक के बच्चे ये पुस्तकें पढ़े और दूसरे मेरे पास आ जाएँ। पंद्रह लड़के पंद्रह पुस्तक उठाए और उन पर टूट पड़े। मैं बोला, जो जो एक पुस्तक पढ़ ले, वह पुस्तक को टेबल पर लाकर रख दे और टेबल से दूसरी पुस्तक उठा ले। इस तरह बारी बारी से सबको सभी पुस्तकें पढ़ने को मिल जाएँगी। बाकी बच्चे लड़कों को अपने पास बिठाकर मैंने आदर्श वाचन शुरू किया। मैं लहजे से, भाव से, नियम के अनुसार पढ़ाने लगा, पर उन पंद्रह बालकों का ज़ोर से पढ़ने का अंदाज रुक कर मैं बोला, बच्चों, सब मन में पढ़ो, हमें दिक्कत होती है। उनका स्वर धीमा तो हुआ, पर उनकी मूक वाचन की आदत ही नहीं थी। वे ज़ोर ज़ोर से ही पढ़ते थे। धीमे होकर फिर ऊँची आवाज़ में पढ़ने लगे। मैंने बरामदे में अलग बैठाकर पढ़ने को कहा और अलग बैठकर पढ़ने को कहा और मैं अंदर ही रहा। मेरा आदर्श वाचन चला। कहानी पसंद की हुई थी, इसलिए सबने रुचि के साथ मज़ा लेते हुए सुनी। घंटा लगने तक पुस्तक वाचन और आदर्श वाचन चला और फिर हम सब घर गए। कहानी, खेल, पुस्तकालय, आदर्श वाचन तथा स्वच्छता व व्यवस्था की खटपट करते दो तीन महीने बीत गए। मैं अपने काम का हिसाब करने बैठा। मैंने किए हुए काम पर नज़र डाली। मुझे लगा कि अभी तो पाव भर में एक पूनी भी नहीं कती। अभ्यासक्रम के गुजराती भाषा, इतिहास, गणित, विज्ञान आदि विषयों में से तो अभी कुछ भी नहीं हुआ। दूसरी कक्षाओं में तो काफ़ी काम हो चुका था। वह सब तो मुझे वर्ष के अंत तक पूरा कराना होगा। हमारे प्रयोग की यही शर्त थी। चलो, यह तो ठीक है, पर मैंने क्या क्या काम करा दिया उसे तो देख लूँ। कहानी कहना बहुत अच्छी तरह चला था। उससे लड़के अच्छे खासे अनुशासित और अभिमुख हुए थे। पर अभी चंपकलाल और रमणलाल को कहानी नहीं रुचती।
रामजी और शंकर को कहानी बहुत सरल लगती है। रघा और माधव कहानी सुनते समय आँखें मटकाते हैं, उंगलियाँ नचाते हैं और दूसरों की नकल उतारते हैं। उनका उपाय तो अभी करना शेष है। हाँ इतना सही है कि खेल खिलाने से बालक मेरे सामने खुलने लगे हैं। मुझे अपना विश्वस्त समझने लगे हैं, मुझसे भय नहीं खाते और खेल के बाद आदर्श वाचन बहुत ध्यान से सुनते हैं। पर अभी खेल के समय होने वाले शोरगुल में कमी नहीं आई। मेहनत का, मेहनत तो खूब कर रहा हूँ, पर अभी पूरी तरह तय नहीं हो पाया रास्ता। वाचनालय में अभी पुस्तकें थोड़ी ही है। अभी मैं पाठ्य पुस्तकों के बजाय पुस्तकालय रचने की बात माता पिता के गले नहीं उतार पाया। मुझे लगता था कि माता पिता को भाषण देकर समझाऊँगा तो सब ठीक हो जाएगा। पर अभी तो माता पिता की इतनी ही समझने की आदत पड़ी है कि बस पढ़ा दो। वे कुछ और सुनने को खाली नहीं है और उन्हें समझ में भी नहीं आता। खैर, कोई परवाह नहीं, इसके लिए तो पीछे पड़ने से होगा। आज नहीं तो कल, अभी तो बहुत दिन पड़े हैं। मुझे लगा ये प्रयोग करना तो बहुत बड़ा महाभारत का काम है। अतः जितनी हमारी कल्पना होगी, समझदारी व आदर्श होगा, उतनी ही गंभीर और बड़ी अकुलाहट होगी। मेरे मन को अनेक प्रश्न दुखी कर रहे थे। स्वच्छता को लेकर अभी कुछ नहीं हुआ था। टोपियों के मामले में कुछ नहीं हुआ था। एक दो दिन तो लड़के ठीक ठाक कपड़े पहनकर आए, लेकिन बाद में तो वही स्थिति हो गई। नाखून फिर से फावड़े जैसे बढ़ने लगे थे। लेकिन इसे लेकर भी पीछे पड़ने के सिवा कोई रास्ता न था। समाज में नई आदत डालनी है, अतः इन कामों को धीरज से बार बार करने से ही होगा। और चिंता सिर्फ़ लड़कों की ही थोड़ी है, बड़े साहब भी अब उतावले हो गए थे। उनको भी तो अधिकारी और उनके भी तो अधिकारी और विरोधी होते हैं। ये यश के भागीदार बनना चाहते हैं, पर शीघ्रता और परिणाम दोनों चाहते हैं। उनकी मदद करने की शक्ति भी तो सीमित ही है। मेरे साथी अध्यापकों का मुझ पर कतई विश्वास नहीं है। वे तो मुझे अच्छा खासा मूर्ख ही मानते और हाँ मैं थोड़ा बहुत होऊँगा अवश्य। वैसे मैं ठहरा अनुभवहीन, पर उनकी मान्यताएँ और उनकी शिक्षण विधियाँ तो मुझे हरगिज नहीं चाहिए। उन्हें देखते ही मुझे भय लगने लगता है। इससे तो मैं जो करता हूँ वही सही है। मेरे विद्यार्थी मुझे देखकर भाग तो नहीं जाते। वे मुझे बहुत चाहते हैं, मेरा आदर करते हैं, मेरी आज्ञा मानते हैं। परंतु इन अध्यापकों के लड़के तो इनको देखते ही भाग जाते हैं और इनके पीठ पीछे इनकी नकल उतारते मैंने अपनी आँखों से देखा है। एक भी लड़का पास आकर हँसते हुए प्रेम से इनके पास खड़ा तक नहीं होता। वे कक्षा में चुपचाप हिले डुले बगैर बैठते हैं और जब बाहर निकलते हैं तो धींगा मस्ती करने लगते हैं। इस दृष्टि से मैंने बालकों को यथोचित आज़ादी दी है। वे कक्षा में थोड़ी गड़बड़ कर लेते हैं, उससे ज़्यादा गड़बड़ बाहर नहीं मचाते। पर वे अध्यापक मेरे बारे में ऐसा कहते हैं कि मैं इन बालकों को बिगाड़ता हूँ।
अपने पक्ष में करता हूँ, सिर्फ़ कहानियाँ कहता हूँ, पढ़ाता नहीं हूँ, खेल खिलाकर आवारा बनाता हूँ। ठीक है, देखा जाएगा, मेरी दृष्टि से तो ये खेल और कहानी अधोहात शिक्षण है। ऐसा है, फिर भी मेरा काम विकट है। इसे मुझे ध्यान में रखना चाहिए और ऐसा स्मरण रखकर ही मुझे अपना काम करना है। बारह के घंटे लगे और मेरी विचारधारा टूटी और तब, हे भगवान, आखिर तो सब कुछ तेरे ही हाथ में है, ऐसा बोलते हुए मैंने अपनी सारी चिंता उसे सौंप दी। कल की बात कल देखूँगा, ऐसे कहते हुए सो गया। तो यहाँ पर खत्म होता है प्रथम खंड और आगे की जानकारी जानने के लिए द्वितीय खंड में क्या हुआ, मास्टर साहब ने और क्या क्या किया बच्चों को अच्छी शिक्षण देने के लिए। तो इस तरह से आगे की जानकारी, आगे की कहानी को सुनने के लिए बने रहिए मेरे यानी अंजलि के साथ। और अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.